चलिए जी स्टार्ट करते हैं। अभी एक बार स्टार्ट करते हैं, फिर अपन डिसाइड कर लेंगे बेटा। self induction, self induction क्या है जी, क्या प्रॉपर्टीज है, कैसे आपने इसको करना है बेटा। बच्चे if current flowing, current flowing through a coil is changing with time, then its associated magnetic flux will also change, will also change with the time, also change with the time. So according to EMI, so according to EMI, electromagnetic induction, an induced EMF will induce, induce EMF will induce in the same coil. This phenomena is called self induction. बिल्कुल सिंपल है समझने में बेटा। जैसे कोई कॉयल है जी, ये कोई कॉयल है बच्चों, आप सभी जानते हैं कि करंट है जी, जब सर्किट में आप सर्किट ऑन करते हैं, यहाँ पर टाइम प्लॉट है, यहाँ पर आई करंट प्लॉट है बच्चों। करंट जीरो से मैक्सिमम वैल्यू जाने में थोड़ा टाइम लेता है, करंट ज़ीरो से मैक्सिमम वैल्यू जाने में थोड़ा सा टाइम लेता है। यहाँ से लेके यहाँ तक आप देखिए आपका करंट है वो ज़ीरो से एक पीक वैल्यू पे जा रहा है। और जब वो पीक वैल्यू पे जाएगा बच्चों, उस टाइम में करंट बढ़ने से क्या बढ़ता है? करंट बढ़ने से इस सिस्टम में क्या बढ़ेगा बेटा? इस सिस्टम में मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ेगा। देखो, फाई क्या है? एन बी ए है ना? मैक्स फ्लक्स क्या है बेटा? एन बी ए बी बढ़ने से क्या बढ़ता है? फ्लक्स बढ़ता है, ई क्या होता है? Minus d phi upon d t. E क्या होता है? Minus d phi upon d t. तो फ्लक्स के चेंज होने से सिस्टम में क्या पैदा होती है? एक वोल्टेज पैदा होती है। और ये वोल्टेज का काम क्या है? जिसने इसको पैदा किया है, ये उस, उसको ही क्या करती है बेटा? अपोज करती है। देखिए ये की है यहाँ पर, जैसे आप की को कनेक्ट करेंगे, करंट यहाँ से ऐसे इसमें बढ़ना शुरू होगा। जब करंट बढ़ना शुरू होगा तो क्या होगा जी? मैग्नेटिक फ़ील्ड बढ़ेगा। मैग्नेटिक फ़ील्ड चेंज हुआ तो क्या पैदा हुआ? फ्लक्स पैदा हुआ। फ्लक्स चेंज हुआ तो क्या पैदा हुआ? वोल्टेज पैदा हुई। उसका नेचर क्या है? जो इंड्यूस वोल्टेज है, जो इंड्यूस करंट है, वो क्या करेगा? वो अप्लाइड करंट को क्या करेगा? अपोज करेगा। सर्किट की इस प्रॉपर्टी को जिस, जिसकी वजह से वो अपने अंदर चेंज को अपोज करता है, कॉल्ड self induction. ठीक है जी, समझ में आया क्या है self induction? कोई भी इलेक्ट्रिकल सर्किट अपने अंदर चेंज को पसंद नहीं करता बेटे। वो कहता है भाई कुछ भी करो पर चेंज मत करो, करंट जितना मर्जी पास कर लो पर वो बदलना नहीं चाहिए। करंट कम होगा तब भी सर्किट को प्रॉब्लम है, बढ़ेगा तब भी सर्किट को प्रॉब्लम है। सर्किट की सपोजिशन, इस प्रॉपर्टी को क्या कहा जाता है? self induction. ठीक है जी, क्लियर है सभी को? आगे बढ़ते हैं बेटा। समझ में आया सभी को? तो आपको मैं फिर समझा देता हूँ बेटा क्या कहानी है, क्या कंसेप्ट है जी। करंट के बढ़ने से अगर I increase होगा तो क्या पैदा होता है बच्चों? I increase होने से क्या पैदा होता है? मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज होता है। मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज से क्या होता है? Phi net, net flux change होता है। फ्लक्स चेंज होने से क्या है? सिस्टम में एक वोल्टेज पैदा होती है। एक वोल्टेज पैदा होती है जिसका काम क्या है जी? इसका काम है जी अप्लाइड वोल्टेज को अपोज करना। ठीक है जी, क्लियर?
तो आगे बढ़ते हैं जी। फाई है वो directly proportional to phi net flux बोलते हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई, और फाई बेटा है वो फाई नेट फ्लक्स है वो एल इंटू आई। फ्लक्स की वैल्यू है, देखो आप फ्लक्स आई किस पे, फ्लक्स फाई किस पे डिपेंड कर रहा है, आई पे डिपेंड कर रहा है कि आई कितने फास्ट आप चेंज कर रहे हो। तो phi directly proportional to I, तो फाई क्या हो गया, एल इंटू आई। जब आप वैल्यू भरेंगे बच्चे, जब आप वैल्यू भरेंगे तो देखो एल की वैल्यू क्या आ गई, एल तुम्हारे पास आ गया नेट फ्लक्स अपॉन आई, है ना। एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स, फाई क्या है, flux through each turn upon I, या क्या फाई की वैल्यू क्या है जी, सिंगल टर्न में क्या होता है, बी ए। सिंगल टर्न में फ्लक्स क्या होता है, बी ए होता है for one turn, one turn. Phi total का मतलब है एन बी ए, कितने के लिए, एन टर्न। क्या कहते हैं इसको, L is called coefficient of self induction. L is called coefficient of self inductance. ठीक है जी, आगे बढ़ रहे हैं जी स्टूडेंट। सेल्फ, इसके कुछ पॉइंट्स हैं रिगार्डिंग self inductance. क्या है जी, देखिए, self inductance never depends upon, never depends upon current, it only depends geometry of coil as well as medium. ठीक है जी, किसके, किस पे डिपेंड करता है जी, ज्योमेट्री ऑफ कॉइल और मीडियम पे बेटे डिपेंड करता है कौन, self inductance. फिर से याद करो किस पे डिपेंड कर रहा है, self inductance never depends on current. L है, एल है वो करंट पे डिपेंड नहीं करता, किस पे डिपेंड करता है, ज्योमेट्री ऑफ कॉइल और कॉइल के अंदर क्या रखा हुआ है। मतलब अगर आप स्ट्रेट ले रहे हो आ, आएगा जी, आएगा बच्चों। तो एल का जो फार्मूला है फाई नेट अपॉन आई, बेटे फाई होता है करंट फॉर वन टर्न और एन क्या है जी, टोटल नंबर ऑफ टर्न्स, तो it is N B A upon I. अब क्या शेप है आपके सर्किट का जी, ज्योमेट्री क्या है, उस बात पे तुम्हारा एल डिपेंड करेगा। सोलेनाइड का अलग होगा बेटा, टॉराइड का अलग होगा। self inductance किस पे डिपेंड करता है, एक बार फिर रिपीट करेंगे। देखो जी, नॉट डिपेंड किस पे, नेवर डिपेंड्स अपॉन करंट, पर किस पे डिपेंड करता है, depends on geometry and medium. दो पॉइंट्स बहुत ही आपने ध्यान से नोट करने हैं, ठीक है जी। थोड़ा सा और लिखवा देता हूँ इसमें और क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जी, लिखिए क्या है। Self inductance of a coil और loop, self inductance of a coil और loop is its internal property which defines its strength of opposition against, against any type of flux change in it. देखो ये self inductance क्या है बच्चों, सर्किट का इंटरनल प्रॉपर्टी है which defines its strength of opposition against any type of flux change in it. अगर सर्किट में फ्लक्स चेंज होगा तो सर्किट उसको चेंज को अपोज करता है, कितनी स्ट्रेंथ से वो अपोज करता है उसी प्रॉपर्टी को हम self inductance कहते हैं, ठीक है जी। देखो जी, self inductance plays the same role, self inductance in an electrical circuit plays same role as as mass in mechanics. जो काम मास का मैकेनिक्स में होता है इलेक्ट्रिकल सर्किट में वो काम सेल्फ इंडक्टेंस का है। ठीक है? So self inductance is also known as electrical inertia, electrical inertia of circuit. Circuit का जो इनर्शिया है बेटा, इलेक्ट्रिकल इनर्शिया, उसको भी हम सेल्फ इंडक्टेंस को कह सकते हैं electrical inertia. Okay, unit of क्या है जी, यूनिट ऑफ आई या यूनिट ऑफ एल, सबसे फेमस यूनिट है वो हेनरी है, बाकी थोड़े मुश्किल हैं जैसे वेबर पर एम्पियर और newton metre per ampere square. ठीक है जी, शुरू करते हैं जी आगे। ये वेबर फ्लक्स के यूनिट हैं, ठीक है जी, वेबर अपॉन एरिया और newton metre upon, sorry weber upon ampere और newton metre upon ampere square और न्यूटन मीटर क्या होता है, जूल अपॉन एम्पियर स्क्वायर। इन सबसे ज्यादा जो हम यूज करते हैं कमर्शियल में हेनरी, एच हेनरी बेटा यूज किया जाता है इसका यूनिट। ठीक है जी, देखो फाई क्या था, आप समझ रहे हो, एल इंटू आई, तो एल क्या हुआ, फाई इंटू आई। अब फाई क्या है यार, वेबर होता है, आई क्या होता है, एम्पियर होता है। समझ में आया कहाँ से यूनिट बन के आ गए हैं, ये वेबर अपर एम्पियर कैसे आ गया, मेरी बात समझ में आ रही है आपको? वेबर, अब यहाँ से फाई क्या होता है देखना, बी इंटू ए क्या होगा जी, एल इंटू आई, बोलो। अब बी का यूनिट हमने कहाँ निकालना है, बी का यूनिट निकालना हमने इन टर्म्स ऑफ फोर्स, तो आप लिख सकते हो एफ क्या होता है, B I L sine theta. तो बी का वैल्यू भरा क्या आ गया, बी का वैल्यू भरो यहाँ, F upon I साथ में L into A equals to L into I. तो आप ध्यान अगर दे पा रहे हैं तो ऊपर क्या आ गया? न्यूटन, एरिया का मीटर स्क्वायर, आई का एम्पियर, एक ये आई पड़ा देखो ये वाला, ये नीचे आ गया इंटू लेंथ का मीटर। तो देखो ये मीटर से मीटर कट गया, आ गया सेकंड यूनिट बेटा, आया कि नहीं आया जी? बोलो। और force into distance is called joule, displacement into distance, ये डिस्प्लेसमेंट है, ये फोर्स है। एफ इंटू एक्स क्या होता है? जूल होता है। तो ये इसके अलग अलग यूनिट्स मैंने आपको बता दिए हैं, पर जो ज्यादा यूज करते हैं that is Henry. Okay, आप सेम तरीके से इसके डायमेंशन भी बड़े प्यार से लिख सकते हैं, डायमेंशन लिखने में कोई दिक्कत नहीं है। देखिए डायमेंशन क्या लिखा जाएगा, डायमेंशन है जी न्यूटन क्या है जी, M one L one T minus two, metre क्या है L one, what is A square, तो डायमेंशन क्या आ गया जी, M one L two T minus two A minus two, ये इसके डायमेंशन आ गए जी। ओके, आगे बढ़ रहे हैं बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जी। हाँ जी लिख लीजिए। नेक्स्ट है बच्चों कुछ पॉइंट्स है जो अच्छे अच्छे आपको नोट करने हैं। आपने फॉर्मूला समझा, ई है क्या बेटे, minus L D I upon D T, E है क्या जी, minus L D I upon D T. तो बच्चों अगर हम बात करते हैं कि अगर किसी सर्किट में D I upon D T बढ़ रहा है, current is rising, I more, more than zero means I is increasing, I is increasing, उस केस में क्या होगा बच्चे, आपका वोल्टेज है वो नेगेटिव आएगा। ठीक है, क्या मतलब है इस चीज का, ये देखिए आपने पहले भी सेल्फ इंडक्टेंस डॉपर वाले बच्चों ने पढ़ा है, पर देखिए कंसेप्ट क्या है उसको रियल में समझिए क्या है। ये की है जी, यहाँ पर आपकी कोई बैटरी है जिसका ई एम एफ ई है जी। मैं बार बार बताता हूँ ई एम एफ ई कब लिखा जाता है, अगर बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस ना लिया जाए तो ई और वी बराबर होते हैं, चाहे आप ई लिख लीजिए चाहे आप वी लिख लीजिए। ये ई आ गया तुम्हारा, ठीक है जी। अब जैसे ही सर्किट आपने टच किया, यहाँ पर करंट है वो राइज होना शुरू हो गया जी, है ना। करंट राइज होना शुरू हुआ तो क्या होगा जी, इस सर्किट में जो ये सर्किट है इलेक्ट्रिकल सर्किट है, उसमें एक वोल्टेज पैदा होगी। अगर एक वोल्टेज पैदा होगी तो वो वोल्टेज क्या है, बेसिकली सर्किट है वो inductor behave like a battery.
Inductor behave like a battery. अगर ये बैटरी बिहेव करेगा तो इंडक्टर का ये एज क्या बनेगा? पॉजिटिव, और ये क्या बनेगा? नेगेटिव। क्यों? क्योंकि पॉजिटिव से करंट क्या निकलेगा? बाहर। तो करंट जो पैदा होगा, जो इंड्यूस करंट होगा, उसने क्या करना है? अपोज करना है किसको? अप्लाइड करंट को। या आप सिंपल शब्दों में समझ लें कि ये पॉजिटिव है और ये पॉजिटिव है, दोनों बैटरी क्या हो गई जी? पैरेलल हो गई। तो इफेक्टिव पोटेंशियल क्या होगा जी? माइनस हो जाएगा। इफेक्टिव पोटेंशियल क्या हो जाएगा? मतलब नटशेल में फिर समझिए कि ये बैटरी है, it becomes आ, सॉरी ये जो कॉइल है, it becomes a battery. Flux के चेंज होने की वजह से ये कॉइल है बेटा, ये बैटरी बन चुका है। इसका एक एज पॉजिटिव है, कौन सा पॉजिटिव है? अगर करंट बढ़ेगा तो स्टार्टिंग वाला एज क्या बन जाएगा? पॉजिटिव, बाद वाला क्या बन जाएगा? नेगेटिव। ये पॉजिटिव है, नीचे पॉजिटिव है, दोनों सेल्स कहाँ पर है? पैरेलल में लग गए हैं। तो ओवरऑल वोल्टेज क्या होगा जी? We effective क्या आएगा बच्चों? E capital E minus small E. जो इफेक्टिव पोटेंशियल सर्किट में रहेगा that is capital E minus small E. Nutshell में सिंपल सी बात अगर मैं स्ट्रेट शब्दों में समझाऊं, अगर आप कांस्टेंट करंट पास कर रहे हो तो कोई बैटरी पैदा नहीं होगी सर्किट के अंदर। करंट बढ़ेगा तो ये इंडक्टर एक बैटरी की तरह बिहेव करेगा, जिसका लेफ्ट हैंड साइड क्या होगा? पॉजिटिव, और राइट हैंड साइड क्या होगा? ये बैटरी नीचे वाली बैटरी के पैरेलल में लग जाती है अगर करंट बढ़ता है। तो बढ़ने को अपोज करना है, अपोज करने के लिए नीचे वाली वोल्टेज को क्या करना पड़ेगा? माइनस करना पड़ेगा। तो ऊपर बैटरी कैसे बननी चाहिए? पैरेलल। समझ में आया जी इंडक्टर कैसे बैटरी की तरह बिहेव कर रहा है? सेकंड पॉइंट है जी, if D I upon D T less than zero, I is decreasing, I is decreasing. Okay, अगर I decrease कर रहा है तो क्या होगा जी? Then E must be more than zero. क्यों जी? अब जो ऊपर का इंडक्टर है बच्चे, जो ऊपर इंडक्टर है की, की क्लोज कर दी कैपिटल ई, अब करंट क्या हो रहा है जी? कम हो रहा है, करंट कम हो रहा है तो ये बैटरी है कुछ जो इंडक्टर है वो कुछ ऐसा बिहेव करेगा, करंट के कम होने को क्या करेगा ये? अपोज करेगा। करंट के कम होने को अपोज करेगा तो कैसे बनेगा बैटरी? यहाँ पॉजिटिव तो ऊपर क्या बन जाएगी? माइनस। तो ओवरऑल we effective क्या होगा जी? Capital E plus small E. मतलब जब करंट कम होता है तो इफेक्टिव वोल्टेज क्या हो जाती है जी? ऐड हो जाती है।
क्लियर है जी? और ई क्या हो जाएगा? ई ईएमएफ क्या हो जाएगा जी? मोर देन ज़ीरो तो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जी। क्या है जी article? Self inductance of solenoid self inductance of solenoid solenoid का self inductance क्या है जी? इस बात को हमने समझना है। तो बच्चे, यहाँ पर हमने एक वही सोलेनाइड बना दिया। पहले की तरह हमारा सेम कंसेप्ट है बेटा। एल क्या है जी? Length of the solenoid okay और ए क्या है जी ये? Area of each turn area of each turn okay अगर मैं इसमें कोई I current pass करता हूँ तो देखिए कि कैपिटल एन क्या है जी? Total number of turns small N क्या था जी? Number of turns per unit length तो ये फार्मूला है जी मॉडिफाई होता रहता है। आप जानते हैं मैग्नेटिक फ़ील्ड जो सोलेनाइड का जिसमें आप I current pass करते हैं तो मैग्नेटिक फ़ील्ड कितना आएगा जी? सब जानते हैं बेटा mu naught small N into I आपको याद है? या आप इसको आज क्या लिख पाएँगे? Mu naught capital N I by L what is capital N total number of turns small N क्या है जी? Number of turns per unit length आप सभी जानते हैं फाई नेट क्या होगा जी? It is number of turns number of turns into N B A होता है फाई क्या होता है जी? एन बी इंटू ए और फाई नेट किसके बराबर है जी? एल इंटू आई के भी बराबर होता है फाई नेट तो बी की वैल्यू भर दो ऊपर से N mu naught N I upon L into A I से आई कट गया तो एल क्या आ गया जी? एल आ गया जी आपका mu naught N square A by L देखो जी, जब हमने सोलेनाइड का self inductance निकाला तो कहीं पर भी करंट है वो नहीं आया। तो इसलिए हमने कहा था सोलेनाइड है, जो एल है that is independent of I L is independent of I ये आर्टिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार बोर्ड्स में आ चुका है। आप देख लीजिए सोलेनाइड का मैग्नेटिक फ़ील्ड हर बच्चे को याद है। क्या होता है जी? ये होता है जी mu naught small N into I तो हम इस डेरिवेशन को स्मॉल एन को कैपिटल एन में भी चेंज कर सकते हैं। आज आपने क्या सीखा है कि फाई क्या होता है? एल इंटू आई फाई क्या होता है? एल इंटू आई ये आज सीखा है आपने। और एन बी ए आपको पहले से ही आता है। तो उठा के बस बी की वैल्यू डाल दी है।
आई से आई काट दिया है, क्या आ गया? एक स्टेप का काम है बेटे। फाई एल आई होता है, फाई एन वी होता है, इतना ही आपको याद रखना है। ठीक है जी, तो आगे बढ़ रहे हैं बच्चों, आगे बढ़ रहे हैं, ध्यान दीजिए। कई बार ये डेरिवेशन आपको स्मॉल एन में भी मिल जाता है। स्मॉल एन में कैसे होगा, वैसे आप एक ही याद कर लें बच्चे, देखिए जरा ध्यान से, mu naught N square L into A, अगर मैं इसको एल से मल्टीप्लाई करूँ और एल से डिवाइड कर दूँ तो क्या बन जाएगा, ये छोटा एन बन जाएगा। देखिए म्यू नॉट छोटा एन का square into volume, area into length क्या आ गया, वॉल्यूम। तो एल का एक और डेफिनेशन है mu naught N square into छोटा एन है बेटा वॉल्यूम। ये भी एक डेफिनेशन आ गया है किसका, सेल्फ इंडक्टेंस का। ठीक है जी, क्लियर। तो self inductance आगे भी बढ़ेगा बेटा, बोलिए। पहले तो आप बेटा 20 मिनट लेट आई हैं क्लास में, अभी फिर आप आते ही आपने ये ढोल बजाना शुरू कर दिया कि फ्री कर दो, फ्री कर दो, फ्री कर दो, है ना भाई। जब आपके मन में ये सब चीजें ऐसे दौड़ेंगी तो फिर परफॉर्मेंस या अच्छी स्कोरिंग नहीं आ पाएगी। आपको पॉजिटिव रहना चाहिए यार। इसके काफी न्यूमेरिकल्स हैं बच्चों एल के। एक टॉपिक है जी आपके लिए, देखिए behaviour of inductor in DC circuit, behaviour of inductor in DC circuit. क्या बिहेवियर है जी इंडक्टर का? डीसी सर्किट का मतलब है जी आज तक जो भी आप बैटरी वगैरह लगा रहे हैं उसको डीसी सर्किट ही कहते हैं जी। पहला पॉइंट है बेटा, as the key is locked, as the key is locked the existing inductor या इंडक्टर्स, एक से ज्यादा हो सकते हैं, of circuit behave Behave as infinite resistance wire. मतलब स्टार्टिंग में सर्किट का रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा जी? इन्फिनिटी हो जाएगा, है ना? दूसरा पॉइंट है after long time, after long time, या इसको स्टडी स्टेट भी कहते हैं। क्या बोलते हैं जी? स्टडी स्टेट वर्ड डाला होगा, स्टडी स्टेट वर्ड डाला होगा या लॉन्ग टाइम डाला होगा, ठीक है जी। Inductor behave zero resistance wire. अगर स्टडी स्टेट वर्ड डाल दिया तो रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। एक क्वेश्चन में जल्दी से ये कंसेप्ट समझ लेते हैं। जैसे यहाँ पर एक इंडक्टर लगा हुआ है और एक तीन ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है ये, और तीन मिली हेनरी का इंडक्टर लगा हुआ है, यहाँ पर एक छह ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है और ये बारह वोल्ट का बैटरी है और एक ओम का रेजिस्टेंस है, की है जी, ओके, बारह वोल्ट का बैटरी है। अब दो क्वेश्चन इसके बनाएँगे। पहला है as key is steady state, as key is locked, जैसे ही आपने की लॉक किया तो उस केस में क्या होगा बेटा, एल क्या बन जाएगा, इंडक्टर क्या करेगा, बिहेव एज आ आर, जो उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, इन्फिनिटी आ जाएगी। तो ये सर्किट कैसे बिहेव करेगा, सर्किट ये बिहेव करेगा कि यहाँ पर एक गैप बन गया है। कितना का गैप बन गया है, इनफाइनाइट रेजिस्टेंस का मतलब क्या है कि वहाँ से सर्किट टूट गया है। क्लियर, आपने सर्किट को यहाँ पर जोड़ दिया है, बारह वोल्ट है जी। तो बताओ जी कितना करंट है सर्किट से फ्लो करेगा, आई की वैल्यू क्या आएगी, six plus seven twelve by, क्या आपको समझ में आया जी? अगर की जस्ट क्लोज लिखा है तो ये इंडक्टर क्या बिहेव करेगा, ऐसे शॉर्ट सर्किट बिहेव कर देगा, जैसे यहाँ से तार टूट गई है, जब तार टूट गई है तो आगे करंट जाएगा ही नहीं, तो ये तीन ओम का रेजिस्टेंस है वो किसी काम का नहीं रहेगा। क्या तुम्हें समझ में आया जी? और इसी सर्किट में अगर दिया हो तो मैं स्टडी स्टेट, क्या दिया हो जी, स्टडी स्टेट, तो क्या हो जाएगा बच्चे, स्टडी स्टेट दिया हो तो आर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, तो स्टडी स्टेट में क्या होगा, जो इंडक्टर है वो ऑलमोस्ट, ये इंडक्टर क्या करेगा, जीरो रेजिस्टेंस ऑफर करेगा, तो आर कितना आ जाएगा बेटा बताइए, आर कितना आ जाएगा? आई आ जाएगा जी आपका तीन और छह किसमें आ गए? पैरेलल में। तो इफ़ेक्टिव दो ओम आ गया और ये एक सीरीज़ में है। Twelve upon three four ampere. ये दोनों क्या आ जाएँगे जी? पैरेलल में आ जाएँगे बेटा। Six into three by six into three, six plus three. Answer क्या आ गया? Two ohm plus one, three ohm. Current कितना आ गया? चार एम्पियर। तो आपको समझ में आया स्टडी स्टेट क्या होता है और जस्ट लॉग का क्या मतलब है जी? इतना।